Hey everyone, this is Kuldeep Kaur Dhaliwal and you are watching my channel Kuldeep's Biology. तो आज हम पढ़ेंगे फंजाई के बारे में। हमने बेसिक पढ़ा था पिछली वीडियो में, आज हम थोड़ा सा इसका स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे कि जो फंजाई होती है ना, इसकी जो ब्रांच होती है उसे हम Hyphae कहते हैं, Hyphae. और फिलामेंटस होती है मेनली, एक फिलामेंट लाइक जैसे कि थ्रेड हो गया, इस, इस तरीके से दिखते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं मोस्टली जो फिलामेंट्स होते हैं, और उसको हम Hyphae बोलते हैं। एक को हम Hyphae बोलते हैं और ग्रुप ऑफ Hyphae को हम Mycelium बोलते हैं। और ये जो Hyphae है वो सेप्टेट भी हो सकता है, एसेप्टेट भी हो सकता है। अब सेप्टेट का मीनिंग होता है कि अगर इस तरीके से जो पार्टीशन हो रखी है, एक एक सेल बन चुका है, एक हर न्यूक्लियस के बाद जैसे आप देख रहे हो सी डायग्राम में कि एक पार्टीशन हो रखी है, एक न्यूक्लियस के बाद फिर से एक वॉल लाइक स्ट्रक्चर बनी है, that is known as septa. तो वो हर एक में नहीं होता। अगर एक, एक सेल में एक न्यूक्लियस है और आसपास सेप्टा है तो उसे यूनिन्यूक्लिएट कहेंगे, क्योंकि एक सेल के अंदर एक ही न्यूक्लियस है। और अगर ऐसी कंडीशन है कि सेप्टा बिल्कुल नहीं है और बहुत सारे न्यूक्लियस हमें एक ही सेल के अंदर दिख रहे हैं तो उसे हम मल्टी न्यूक्लिएट और सिनोसिटिक कंडीशन बोल देते हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा जो ए डायग्राम है वो यीस्ट की दिखा रखी है, क्योंकि यीस्ट ऐसी फंजाई है जो कि यूनिसेलुलर है। और इसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि जो फंजाई का Hyphae होता है वो ब्रांच्ड भी हो सकता है, वो अनब्रांच्ड भी हो सकता है। अगर फिलामेंट सीधा सीधा जा रहा है और उसकी कोई ब्रांचिंग नहीं है तो ऑब्वियसली वो अनब्रांच्ड होगा, अगर ब्रांचिंग बन रही है तो ब्रांच्ड होगा। तो इस तरीके से हम Hyphae के बारे में पढ़ सकते हैं। Hyphae होता क्या है, long tubular tube like structure होती है जिनमें कि सेल वॉल्स वगैरह हो सकती हैं, और जो पूरा उसकी वॉल बनी होती है वो काइटिन सेलुलोज वगैरह की बनी होती है, कैलोस, पैक्टोज, ये सभी मटेरियल्स होते हैं। I hope आपकी नॉलेज में थोड़ा बहुत इंक्रीज तो हुआ ही होगा इस वीडियो के बाद। Thanks for watching, take care, bye bye.